एक शायार अगर इस लड़ाई में खूत पड़ा है तो इस लड़ाई के बड़े होने का मतलब समझिएगा मैं इम्रान प्रता कड़ी आपके बीच में घड़ा हूँ वो साज़ भी इस देश के लिए, इस देश के सम्विधान के लिए, इस देश के लोगतंतर के लिए जो मेरी दुआ है, उस दुआ के नाम मैं चंद शेर सुनाता हूँ आपको के जिन्हें कुभूल नहीं राहे हक में सर देना आपका जोश नजर आना से मुझे ऐसा न लगे कि आप ठक गए हैं अभी आप रहते पर साथ को सुनेंगे मेरी माए बैने जो अधर बैठी हैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि आप थोड़ी देर साया छोड़ करके धूप में आ जाए जब पूरा हिंदुस्ताम सुलग रहा हो तो साय में बैठने से काम नहीं चलेगा धूप में निकलना पड़ेगा मैं गुजारिश करता हूँ कि जो भी लोग दर दर टहल रहे हो आ जाए जिन्हें कुबूल नहीं राहे हक में सर देना हमारे मुलक को ऐसे न राह बर देना हमारे मुलक को ऐसे न राह बर देना और एक शायर जो चंद दिनों पहले नुटा बना है उसके दिजी की दुआ सुनिएगा मैं जंब लड़ने चला हूँ तेरे भरो से पर हमारे मुल्क को ऐसे ना रावर देना में जंगरे में चला हूँ तेरे भरों से पर तु अपना जोर मेरे बाजूँओं में भर देना और यह चुना लड़ने का मकसद सिर्व स्यासत में इंजरी कर लेना नहीं है सांसत पंजारा नहीं है मैं जो लड़ाई पिछले साथ आग साल से लड़ाँ उस लड़ाई के मकस्द को समझिएगा के मुझे महाज बनाना है जालिमों के खिलाफ मुझे महाज बनाना है जालिमों के खिलाफ मेरे खुदा मेरी आवाज में असर देना मेरे खुदा मेरी आवाज में असर देना जो नई दस ने आप दिखाई दे रही है जो बुजर किनारे बैठे रहे हैं साये में यह जो मेरी माए मैंने आप धूप में खड़ी है मैं इन तमाम बहते वे पसीनों की बुनियात पर आपसे कहता हूँ कि यह लड़ाई जो आप लड़ने जा रहे हैं आने वाली मसलें आपको याद रखेंगी पुझे बहुत चोटी भी बात याद आती है कि एक जंगल में आग लग गई बहुत भयानक आग जंगल के सारे पेर धूदू करके जलने लगे सारे आशियाने जलने लगे जिस तरह इस वक्त मुल्त में नफ्रतों की आग लगी हुई है वैसे ही जंगल में आग लग गई जंगल के सारे जानवा जंगल के सारे परिंदे जंगल छोड़ के भाग रहे एक ननली सी दोड़े हैं आपने जलते हुई आशियाने को देख रही एक आएक उसके अंदर पता नहीं कहां से हिम्मत आई जे वो उर्द करके परोष के जंगल में तालाग पर गई और अपनी चोच में जितने भून पानी ला सकती थी लेकर आई और दहकती हुई आप के ऊपर छोड़ जा फिर पलटके गई फिर अपनी चोच में जितने भून पानी ला सकती थी लेकर आई और दहकती हुई आप के ऊपर छोड़ दिया फिर पलटके गई फिर पानी लेकर के आई जब ये करते करते वो बहुत ठक रही तो फ़रोष के परोष के जवाब बात नहीं वहाँ बैठे में अच्विर ने उससे कहा क्यों रही गवरिया तुझे क्या लगता है तेरे दोबून पानी से जंगल की इतनी बड़ी आख भुच जाएगी गवरिया के जवाब को इमरान पुदा गड़ी का जवाब समझना अपना जवाब समझना गवरिया ने कहा मुझे ये पता है कि मेरे दोबून पानी से शायद जंगल की इतनी बड़ी आख का कुछ न भी करे लेकर उससे भी बड़ी बार कुझे ये पता है कि आने वाले दिनों में जब जंगल का इतिहास लिखा जाएगा तारीख लिखी जाएगी तो मेरा नाम आग लगाने वालों में नई बल्की आग कुछ आने वालों में इस कोशिश की वज़ा से इस कोशिश की वज़ा से इस लगाई में पूत पड़ा हूँ मैं जानता हूँ कि सामने जो लोग है वो बड़े सियासी लोग है बड़े समझदार लोग है बड़े समीकरणों वाले लोग है लेकिन मैं एक ये भी जानता हूँ कि हमारे पास इमानदारी है हमारे पास नेक नियती है हमारी नियत अच्छी है हमारा जजबा अच्छा है और हमारे पास मान्मिर राहुल गांधी जी जैसा एक मेता है जो गरीबों के बारे में तोचता है धन्ना सेथ है उनके पास अम्बानी है अडानी है धन्ना सेथ है उनके पास लेकिन राहुल जी के पास इस देश की आम अवाम है जो इतने डिगरी ट्चेमपरेशर में भी फूप में खडी होकर के कॉंगरेस का छहंडा थामे हुए है मैं सलाम करता हूँ ऐसे तमाम लोगों को इदर जो लोग हैं वो तो साये में खड़े हैं लेकिन सामने जो भीर खड़ी है ये पसीने में नहाई हुई जो भीर है ये इतिहास बदलती है ये मुल्गी तारीफ बदलती है मैं सेलाम करता हूँ आप सब की मौजूदगी को हमने रोड़ शो किया था 28 तारीक को पूरा शहर हमने भर दिया था जब आज के इस नामांकन की बात आई तो मेरे तमाम दोस्तों ने कहा कि बहुत बड़ी भीर करते हैं बहुत बड़ा मजमाज उटाते हैं बड़ नामांकन करने चलते हैं मैंका नहीं भीर तो हमने 28 तो बड़ा के मौजाबाद को दिखा दिया है अब तो हम हर इलाके से मक्सूस मक्सूस लोगों को बुलाएंगे और बताएंगे कि देखिए पूरा मौजाबाद अपने बेके के लिए उमर आया है वरादाबाद वालों मैं यहां नेता बनके नहीं आया हूँ मैं यहां बेका बनके आया हूँ लोग कह रहे थे शुरू में आया कि नेशाब वो तो बाहर से आया है मैं यहां खड़ा हो कि आप से पूछना चाहता हूँ और कहना भी चाहता हूँ कि मैं इम्रान प्रताब गड़ी हूँ रहता मैं प्रताब गड़ने हूँ लेकिन आप यकीन करें कि दुनिया के किसी भी हिस्से में अगर जल्म होता है, ज्याक्ति होती है तो मेरा दिल रोता है मेरे घर से पाँच सो किलो मिटर दूर जब एक नौजवान लड़का जेनी उपढ़ने के लिए गया और उसे गायक कर दिया गया अलजीब तो जब मैं उसके लिए आंसु बहा करके नजमे पढ़ रहा था तब मैंने कभी नहीं सोचा कि वो मेरे जिले का नहीं है वो तो बनाई उता है मैं क्यों नजम पढ़ू जब पहलो खान के साथ जाती हुए उन्हें पीट पीट करके मार दिया गया तो रम्दान के महीने में भी साए 800 किलो मिटर का सफर तै करके उस बूड़ी मा जो दोनों आख की नावीना है पच्चासी साल की बूड़ी मा उसके आँसू पोच्छने के लिए ये इम्राफ हमेशा खड़ा नज़र आया जब रोहिद देमुरा जैसे एक होनहार चात को खुदकुशी के लिए मजबूत कर दिया गया उसके लिए जब भी कहीं प्रोटेस्ट हुआ तो आपका ये बेटा खड़ा हुआ नज़र आया जब मागलिंची के नाल कर पूरे मुल्क में लोगों को मारा जा रहा था तो मैं आपको इमांदारी से बताओं कि मैंने अपने तमाम चाने वालों से ब्यज्यारिश करी किया तो लहू लहू बंदाłada दिखाई पर रहे हैं इसके लिए हमें भी लहू देना पड़ेगा मैंने अपने तमाम चाने वालों को चंदर मंदार पर इकटठा किया और एक दिन में हमने एक अनुठ़ा अहत जाज किया, अनुठा प्रोकेस्ट किया हमने कहा हमारे मुलक में आम अवाम अकलियतों का, तलिकों का बोवीसी का फून क्यूं बहा रहे हो अगर तुम्हे फून की जरूरत है तो लो मेरा फून ले लो हम इसे डोनेट करते हैं यह सेरा के जवानों की जान बचाने के काम आएगा फिसानों की जान बचाने के काम आएगा इसे सबस्ट पर मत बहाईए इसे जमीन पर मत बहाईए यह किसी के काम आएगा एक दिन में आपको चान के हैरत होगी मुरादा बागवालों कि हमने एधिजाज के तौर पर एक दिन में 2816 यूनिट ब्लग डुनेट करके हुकूमत को दिया कि लीजे हमारा खून ले लीजे लेकिन हमारे भाईयों को सड़कों पर उनको मार कर तो हूंगा खून मत बहाईये मैंने पसीरा बहाया है मैंने खून बहाया है मैंने खून दिया है मैंने कभी नी सोचा कि मैं कहा कहा हूं मेरे वालिक मिरी अम्मी कभी कभी कहा करते हैं वाजबा यहां पे मौजूद है मेरे वालिक मुझे कहा करते हैं कि तुम तो प्राय जैसे हो गया हम तो तुम घर के लग लिए भी आपने एक को समाज की खिद्मत करने के लिए वक्त कर लिया है अगर उस एसास की बुनियाद पर आपके बीच ख़़ा हूं मेरे लिए सियासत में आने का फैसला बड़ा मुश्किल था जब हमारे रास्ट्रिय अध्यक्ष आदमी राहुल जी ने ये कहा कि अमरान आपको सियासत में आना चाहिए आपको चुना लड़ना चाहिए तो मेरे लिए वो फैसला बड़ा मुश्किल था यहां तमाम मुरादाबाद के सीनियर मोस्ट कॉंग्रेसी यहां पे बैठे हुए कॉंग्रेस परिवार यहां बैखा है जिनकी रगों में कॉंग्रेस लहु बन के दोड़ती है ऐसे लोग यहां कैथे हैं जिनों आपने खूंसे अपने पसीने से कौंग्रेस परिवार को सीचा है मैं उनकी मुझूदगी में यह कहता हूँ कि मैं आपके परिवार का सबसे नया सदस्य हूँ सबसे चोटा सबस्य हूँ लेकिन मैं आज से वादा कर रहा हूं कि आप मेरी जमानत लेकर के मुरादाबाद से कहें कि हमने उस लड़के को जाचा है परखा है लड़का अच्छा है काम करेगा उसके अंदर जजबा है खिद्मत करने का मैं यहां सांसत बनके अपने उपर को इक्ताइग लगवा करके अ अपना उहता पाया करने नहीं आया हूं मैं चाहता हूं कि मैं खिद्मत करूँ और इस मल्क में जिस लड़ाई को लेकर के आजड़ी राहुल गानी जी चल रहे हैं उस लड़ाई में उनका सिपाही बनके उनके पीछे ठड़ा हो जाऊं मैं तुम्हें अपने उसूरों की क मुझको मजब के तराजू में न काला जाए मैंने इंसान ही रहने की कसम खाई है मुझको हिंदू या मुसल्मान न समझा जाए मैं आप से गुजारिश करने आया हूं मरा दबाब वालों कि मैं अब आप का हूं मैं आप के बीच का हूं कुछ लोग आएंगे आप से कहेंग कि तेज्टारीफ न वादा करता हूं मरा दबाद वालों आप से मैं वादा करता हूं आप से के रात के बारा बजे भी आपको अगर मेरी जरूरत महसूस होगी तो मैं आपकी चौखट पे खड़ा हूआ रज़राओंगा ये वादा करता हूं आप से और ये मेरा वादा सियासी वादा नहीं है ये मेरा वादा सियासी वादा नहीं है मैं साहितकार हूं मैं गलमकार हूं मैं शायर हूं मेरे सीने में एक बहुत हसास सा दिल धारता है उस दिल की बुनियाद पर आप से कह रहा हूं कि मेरा वादा सियासी वादा नहीं है ये जो मेरा वादा है वो एक सच्चा वादा है एक बेटे का वादा है एक भाई का वादा है एक ऐसे इंसान का वादा है जिसे सियासत कमाती है आरवी राजबकर जी बस थोड़ी तेर में पहुचने वाले हैं उसके बाद हम भारत के संविधान के निर्माता बाबा साहब डॉप्टर भीम राम बेट करके की प्रतिमा पर मालयारफ़ करने के बाद दो शब्द उन से दुआ और आशुरात के लेने के बाद आदनी प्रमो तिवादी जी को सुनने के बाद भुजून की शक्ल में आंकन के लिए निकलेंगे जो लोग भूप की वजा से इदर उदर खड़े हैं वह भी खड़े रहें लेकिन जब राजबकर जी आ जाए तो आप बिल्कुल मैं जानता हूं इस तरी तेज भूप में खड़े होना के आंकर इतना मुश्किल काम है रमेश तोर्ज ने कभी एक शेर कहा कि नया पाने की चाहतÓ पुरा चूप जाता है तुझे अपना हूं तो मुझसे जमाना रूप जाता है मुहबबच को पढ़ने में बहुत आसान है लेकिन महबच को निभाने में पसिना चूप जाता है लहरा तो यह जंडा और बलंद करके लहरा तो लाल नीले कई रंगों के अलम आएंगे और आखिर में यही होगा कि हम आएंगे बहुत सारे लोग करें कि वह तीस साल का लड़का है अकेला आया है क्या कर लेगा उन्हें यह पता किया है कि मेरे पीछे मेरे साथ मेरे कदम से कदम मिला करके मेरे लिए मंदिर के भजनों में और अपनी मुसले पर नमाजों में मेरे लिए जो दुआएं करने वाले लोग हैं, हमकी तादाद बहुत बढ़ी है, रा में सत्रे भी हैं, लेकिन ठहरता कौन है, तेरी लशकर के मुकाबिल मैं अकेला हूँ मगर, फैसला मैदान में होगा कि मरता कौन है, मैदान में होगा कि मरता कौन है, यह जो जनूर है, यह जजबा है, इसे बरकरार रखिएगा, बहुत सारे लोग आपको पुरा करने आएंगे, बताएंगे कि नहीं साथ, ऐसा है, वैसा है, वो तो दूर से आया है, उन्हें बताईएगा कि अगर आदरी नरेंगर मोधी जी, गुज्राथ से आकर के बनारस के चुनाव नर् सकते हैं, आदर्णी अखिलेश यादोगी पितावा से चाकर के आजबर से चुनाव नर् सकते हैं, तो एक गरीब इनसान का बेटा, इम्रान परताब गरीब प्रताब घर से आकर मुढ आदाबाद से चुनाव क्यु नहीं न कर दो कर सकता उसके पास कर विरासत नहीं है उसके पीछे कोई सियासी वजूद नहीं है लेकिन यह कॉंग्रेस परिवार है जो ऐसे ही किसी भी इंसान को उसकी प्रतिभा को सके हुनर को कहचानता है और उसे उफा करके सियासत कि दुनिया में एक एहम जगे मकाम दे देता है ये कॉंग्रेस परिवार है, ये आदर्णी राहुल गांदी जी की दूर दर्शी सोच है, और आज तो मैं आप से ये कहता हूँ, कि आपने बड़े जुमले सुने हैं, बड़े वादे सुने हैं, बात साल पहले कि पंद्रा लाग दिये जाएंगे, ये दिया जाएगा, हो दि लेकि इन दिनों राहुल जी ने एक वादा किया है, उन्होंने कहा है कि हम न्याय योजना शुरू करेंगे, और उस योजना में हर गरीब परिवार को न्याय दिलाएंगे, वो गरीब परिवार जो बिल्कुल गरीब है, उसको हर महीने छे हजार रुपए, यानि साल में 72 तर हजार रूपाय देंगे यह राहूल जी ने वादा किया है facing सुच्छे इंस teachings दे is a reflection ने वादा किया है और राहूम घानभी का बादा नरेंद्र मोदीची की का वादा नहीं है राहुल गांधी जी ने जब यह कहा कि हमारी हुकूमत बंदे ही अमध्य प्रुदेश में 36 गड़ में राजस्तान में दस दिन के अंदर कर्द माद कर देंगे किसानों का तो आपको जान के हैरत होगी कि हुकूमत बनने के दस घंडे के अंदर कर्द माद कर दिया ये गाहुल गांधी का वादा है यE प्रेंकाजी जी फैनले करके निकली है जब सब उस को सबस्ब्स के आफली स्टेज पर है और जिसका मुहबत के स्वा कुछ भी नहीं है कि आपको समझना पड़ेगा ये चारो तरफ नफ्रतें भेलाने वाले लोग है जो बाध देना चाहते हैं समाज को, जो लायना चाहते हैं हिंदू को मुस्लमान से, सिख्ग और इसाई से आपस में, उन्हें बताओ कि वह कॉंग्रेस है, जो हिंदुस्तान की गिलाशत को सहेच के चल रही है, मुझे अच्छा अच्छा लगा जब में मुरादाबाद आया और कल शाम में मैं पर देश्राश शर्मा जी से मिले गया तो उन्होंने मेरे सर पे हाथ रखके गुआ देते हुए इस लोग पढ़के कहा मंत्र पढ़के कहा कि जाओ बेटा इम्रान तुम्हें सफल होना है काम याद होना तुम् वित्वारा मुस्टबिल बहुत खुब्सूरत है मुझे अच्छा लगा जब में असरत मौलाई जिस दड़ाई को मैं पिछने साथाथ साल से मुशारे के प्लेटफॉर्म से लड़ता रहा हूँ, अब उस दड़ाई में मैं अकेला नहीं हूँ, मिरे साथ सैकड़ों हजारों लाफों लोग कड़े हैं। पर्वा नहीं की कि हुकूमत बाहर रहने देगी या जेल में डाल देगी। ये पर्वा नहीं की कि सांसे चलती रहेंगी या रोगती जाएंगी। जो कैंडिडेट हैं, कोई 60 साल का, कोई 60 साल का, वो जो कैंडिडेट हैं, मैं उनके बारे में बस एक बात कहता हूँ, कि वो एक उम्मीदवार हैं। एक कैंडिडेट हैं, कत्याशी हैं, उम्मीदवार हैं। बाकी पाइटियों ने आपको उम्मीदवार दिया है इस कनाओ में। लेकिन पंग्रेस पाइटी ने आपकी आवाज को उम्मीदवार बनाया है। आदम भाई! आदम भाई! वो आदम भाई! पुझे तो पूरे मुरादाबाद के एक एक शचस का नाम देना है, पहसे तो दीजे हज़र्ण। सगी सभी सहाँब हमारे बड़े हैं, मेरे भाई हैं, कज उन्होंने भी मुझे तेले लगा के दुआ के थी। आदम भाई! वो आदम भाई! वो आदम भाई! हलो! मुझे तो एक एक शचस का नाम देना है। मुझे आदम भाई! मुझे इंड़ान भाई! इंड़ान भाई! बड़ाबाद से सो किलोमिटर पूर बड़ापुर जो हमारी जोग सबा छेत्र की एक धान सबा है वहां से जो हमारे भुजूर गाय हुए है मौतरम आरिफे टोकेट साब है मौतरम हुजेर अंसारी साब है जावेद साब है मैं इन सब की मौजूद्गी को सलाम करता हूँ जो अपनी रातों की नील को छोटा करके बहुत सुबा निकल करके सेको किलोमिटर का सफ़ता करके यहां आए है मैं उन सब की मौजूद्गी को सलाम करता हूँ माने प्रमोट की वारी जी पहुचने वाले है परिम लिजा साथ, शकीर चोद्री साथ, अलिश शर्मा साथ, मुशाइट चोद्री साथ, शकीर सेट साथ का नाम दो एक बाग यही दुदा हूँ, दोबारा दिन दिनता हूँ, हमारे बड़े हैं शिद्लू साथ, आरिक साहब, नदाका तुजरन साहब, गंगराम शर्मा साहब, बस ये समझ ले, कि यहां मौजूद एक एक शक्स, जिसने भी मुझे दुआएं दी हैं, जिसने भी मेरा साथ दिया है, मैं उस सब का शुक्र गुजार रहते हूँ, आदनिया, आदनिया चोहा साहबा, बड़ा पुर में उस दिन आग्ने मुझे मा की तरह मेरे सर पे हाथ रखके आशिरवात दिया था, मैं आपकी वजूद्गी को सलाम करता हूँ, मैं चानता हूँ, भूब बहुत है, बस थोड़ी देर का इंतजार और है, ये जो आलम है, इसे लहराने दीजिए, अ ऐसे ओजर तहले उसे मुदारिश करूँगा, कि साया छोड़ कर के भूब में निकला हिये, ये धूब आपका इंतखान ले नहीं सकती, आपके हऊसमब को तोर नहीं सकती, आधनियर प्रघUत तिवारी गौचने वाले हैं, जो मुझे थे वह रख देने के लिए प्रताप आदर से चलकर कर आ रहे हैं पोर्ड नेता विधान मंदल दल है पोर्ड राजसवा सांसद है आदनी राजबकर जी प्रदेश अठ्वाक्ष हमारे बीच कर पहुंचने वाले हैं अब यह थोड़ी जिए आप अप पॉड़ी कि अ कि अ